ये चूना बहुत अच्छी दवा है हमारे घर के उन सब बच्चों के लिए जिनकी लंबाई नहीं बढ़ रही है अगर ऐसे बच्चे आपके घर में हैं जिनकी बारे में आपको लगता है कि लंबाई नहीं बढ़ रही हैं इनको नियमित चूना खिला दीजे, गेउं के दाने के बराबर, साल बर खिला दीजे, लंबाई बहुत बड़े हैं, जो घर में ऐसे बच्चे हैं, जिनकी बुद्धी कम हैं, मतीमंद बच्चे जिनको हम कहते हैं, mentally retarded, उन सब बच्चों की सबसे अच्छी दवा ये चूना, दो-तीन साल लगातार खिलाईए, गेउं के दाने के बराबर, दही में नहीं तो, पानी में नहीं तो दाले, हमारे धर में माताएं हैं, जिनकी उमर पचास वर्श हो गई हैं, और जिन माताओं की उमर पचास वर्श हो जाती हैं, उनका मासिक धर्म बंद होता है, मासिक चक बंद होने से उनकी सबसे अच्छी दवा ये चूना ही है। आप उनको गए रोज चूना खाएं। ये उनके दाने के बरावर। हमारी यहां बहुत सारी बेहने बैठी हैं इस बात को दिहान से सुने। घर में हमारी सबी बेहने और माता हैं जो मासिक धर्म की समस्या से परेशा हैं। उनका मासिक धर्म समय से नहीं आता आता है तो बहुत खून आता है या उसमें कई बार समय बहुत लगता है। इन सब मा सिक्द्रम की बीमारियों में दर्द बहुत होता है आप चूना खाईए गेहूं के दाने के बराबर दही में नहीं तो दाल में नहीं तो गरम पानी ये जो चूना है ना ये बहुत अद्वुत दवा है उन सभी मरीजों के लिए जिनको पीलिया होता रहता है अकसर जॉन्डिस जिनको भी जॉन्डिस होता है उनको आप गन्ने के रस में गेहूं के दाने के बराबर चूना मिलाखे दीजी आदा गिलास गन्ने का रस गेहूं के दाने के बराबर चूना बहुत जल्दी पीलिया ठीक होगा और बार बार पीलिया होना बंद होगा यह जो चूना है ना यह नपन सकता की बहुत अच्छी दवा है अगर कोई पुरुष ऐसा है जिसके वीर में शुक्राणों की संख्या एक दम निल है या बिल्कुल कम है उनको आप चूना खि वीर में शुक्राणों की संख्या बढ़ेगी ऐसी कई माताएं जिनके शरीर में अंडे नहीं बनते ओविलेशन का अब उनका गड़बड़ी है उनको आप चूना खिलाए बहुत जल्दी उनकी विमारी ठीक हो यह जो चूना है ना आपके रीड की हड़ी में कहीं कोई तक जी करने की ताकत चूने में है चूना खाइए पनजों में दर्द है चूना खाये ठीक हो आपके दात में अकसर धंड़ा गरम पानी लगता है तो आप चूना खा लिजे बिल्कुल ठीप हो जाए दात में कीले बहुत लगते हैं चूना खाये नहीं लगें दात हिलते हैं कमजोर हैं चूना खाये मजबूत हो जाए ये एक चूना 70 भीमारियों में कामाता है सब्तर और ये ईश्वर में हमें सबसे ज़्यादा दिया है सब्तर बीमारियों में कामाता है आप कभी भी इसको याद रखे मैं सबको यही कहता रहता हूँ कि आप चूना खाईए चूना लगाईए मत कभी किसी ये चूना लगाने के लिए में यह खाने के लिए और यह चूना हम खाएं तो दो ही बाते याद रखनी है पत्थर वाला खाना है पत्थर वाला चूना एक आता है एक सीव वाला भी आता है तो सीव वाला नहीं खाना पत्थर वाला और यही चूना है पत्थर वाला जो पान की दुकान में मिलता है इसे बस एक ये व्यक्ति चूना ना खाएं, एक सावधनी है इसमें, जिनको पत्थरी की बीमारी है, जिनको गॉल्डेडर स्टोन है, वो चूना ना खाएं, जिनको किड्नी स्टोन है, वो चूना ना खाएं, जिनको मूत्रपिंड में पत्थर है, वो चूना ना खाएं, बाकी पहाई